हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका SAM CLASSES में। दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए भौतिक विज्ञान Physics का कुछ चैप्टर लेकर आया हूँ। उसके बारे में हम चैप्टर्स को पहले डिटेल में करेंगे, उसके बाद फिर उसके क्वेश्चन आंसर्स लगाएंगे। देखते हैं करीब 10-15 क्वेश्चन जो भी वो बनेगा उस पर हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम देखते हैं हमारे कितने क्वेश्चंस करेक्ट होते हैं। तो दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए हर मतलब मैंने ये सीरीज़ बनाने की कोशिश की है कि भौतिक विज्ञान और फिर बायोलॉजी जीव विज्ञान, उसके बाद केमिस्ट्री के सभी क्वेश्चन आंसर्स, सभी चैप्टर्स डिस्कस करेंगे और इसको बनाएंगे। और ये आपके आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए बहुत अच्छे हैं, जैसे कि रेलवे का exam, RRB D group, railway group D के एग्ज़ाम्स है, और SSC का एग्ज़ाम आने वाला है, आर RPF का एग्ज़ाम है, तो इसके लिए बहुत अच्छा होगा। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फिर उसके बाद बेल आइकन को प्रेस कर ले नए नोटिफिकेशंस पाने के लिए। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं नया चैप्टर। जो पहला चैप्टर है आपका वो है मापन, मेजरमेंट। मात्रक के बारे में पढ़ेंगे, मात्रक जानेंगे क्या होता है। किसी राशि के मापन के निर्देश को मात्रक कहते हैं। मात्रक दो प्रकार के होते हैं, पहला होता है आपका मूल मात्रक, दूसरा होता है आपका व्युत्पन्न मात्रक। मूल मात्रक को हम इंग्लिश में फंडामेंटल यूनिट्स बोलते हैं और व्युत्पन्न मात्रक को हम डिराइव्ड यूनिट्स बोलते हैं। तो मूल मात्रकों की संख्या SI पद्धति में, SI पद्धति में सात होते हैं। पहला होता है लंबाई। लंबाई को किसी को लंबाई नापने के लिए हम मेजरमेंट Unit मीटर का यूज़ करते हैं। द्रव्यमान निकालने के लिए केजी का यूज़ करते हैं। समय निकालने के लिए हम समय निकालने के लिए हम सेकंड्स का यूज़ करते हैं। तापमान के लिए केल्विन का यूज़ करते हैं। विद्युत धारा के लिए एम्पियर का यूज़ करते हैं। ज्योति तीव्रता के लिए कैंडेला का यूज़ करते हैं। और पदार्थ का परिमाण निकालने के लिए हम मोल का यूज़ करते हैं। देखते हैं दोस्तों प्रकाश वर्ष क्या होता है। प्रकाश वर्ष बहुत लंबी दूरियों को नापने के लिए प्रकाश वर्ष का प्रयोग किया जाता है। प्रकाश वर्ष एक वर्ष में तय की गई दूरी को प्रकाश वर्ष अर्थात प्रकाश वर्ष की दूरी का मात्रक कहते हैं। प्रकाश वर्ष जो होता है वो दूरी का मात्रक होता है और एक प्रकाश वर्ष होता है nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर होता है। ये प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है। बात करते हैं पार्सेक। यह बहुत अधिक दूरी नापने के लिए प्रकाश वर्ष का पार्सेक का यूज़ किया जाता है। एक पार्सेक जो होता है वो होता है, एक पार्सेक बराबर होता है three point two six two प्रकाश वर्ष, मीन्स three point three point zero eight into ten की पावर सिक्सटीन मीटर एक पार्सेक के बराबर होता है। तो बात करते हैं खगोलीय इकाई। खगोलीय इकाई क्या होती है? सूर्य और पृथ्वी के बीच की औसत दूरी को एक खगोलीय इकाई कहते हैं। जो एक खगोलीय इकाई होता है वो आपका होता है खगोलीय इकाई बराबर एक सौ उनचास पॉइंट छः जीरो इंटू टेन की पावर नाइन मीटर, और इसको वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स बोला जाता है। वन एस्ट्रोनॉमिकल Unit जो होता है four point eight four eight one into ten की पावर सिक्स पार्सेक होता है। तो ये आपका खगोलीय इकाई था। आगे देखते हैं, आगे देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण मात्रक क्या है। कुछ महत्वपूर्ण मात्रकों के बारे में डिस्कस कर, डिस्कस करेंगे जिनकी कुछ भौतिक राशियां हैं और उनके SI मात्रक क्या होता है। जैसे लंबाई है, लंबाई का SI मात्रक होता है मीटर, द्रव्यमान का किलोग्राम, कार्य और ऊर्जा का जूल होता है, चाल का मीटर सेकंड होता है, आवेग का न्यूटन सेकंड होता है, बल का न्यूटन होता है, दाब का पास्कल होता है, शक्ति का वाट और विद्युत धारा का एम्पियर, विद्युत प्रतिरोध का ओम होता है, ज्योति तीव्रता का कैंडल कैंडेला होता है, कोण का रेडियन होता है और इसके अलावा स्टेरेडियन जो होता है वो घन कोण का होता है। इस चीज़ का ध्यान रखें कि स्टेरेडियन भी होता है वो घन कोण का होता है। और क्षेत्रफल का होता है वर्ग मीटर, आयतन का घन मीटर, आवृत्ति हर्ट्ज, पृष्ठ तनाव का जो होता है न्यूटन प्रति मीटर होता है और ज्योति फ्लक्स का जो होता है ल्यूमेन होता है और तरंग दैर्घ्य का एंगस्ट्रम होता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण मात्रक हैं जो कि एग्ज़ाम के लिए बहुत, आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ज़रूरी है और इसमें से इससे रिलेटेड ज़रूर क्वेश्चन पूछे जाता है। मैक्सिमम अगर देखें कार्य ऊर्जा, कार्य ऊर्जा का जूल होता है, द्रव्यमान का किलोग्राम होता है, विद्युत धारा का बहुत बार पूछा गया, शक्ति का भी पूछा गया है। तो ये थे कुछ और, कुछ और अन्य मात्रकों के बारे में देखते हैं। जैसे सौर मास, सौर मास लगभग ये महीना जो होता है वो तीस और इकतीस दिन का भी होता है और वैसे अट्ठाईस और उनतीस दिन का होता है फरवरी में। जब लीप ईयर होता है तो उनतीस दिन का होता है और लीप ईयर नहीं होता तो वो अट्ठाईस दिन का होता है। जैसे लीप ईयर तीन सौ छियासठ दिन का होता है। हेक्टेयर जो होता है वो आपका होता है टू पॉइंट फाइव एकड़ होता है। एक हेक्टेयर लगभग आप लगा लें कि दस हज़ार मीटर स्क्वायर होता है और एक लीटर जो होता है वो आपका होता है two point six four two gallon और एक गैलन जो होता है आपका three point seven eight five litre को एक गैलन बोला जाता है। तो ये थे कुछ आपके क्वेश्चन, कुछ मापन जो SI मात्रक थे। अब हम क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे कि इससे रिलेटेड क्या हमने कितने क्वेश्चंस बना सकते हैं, देखते हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका जो पहला क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है ल्यूमेन किसका मात्रक है। ल्यूमेन किसका मात्रक आपके सामने ऑप्शन है ज्योति तीव्रता का, ज्योति फ्लक्स का, उपयुक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो आपका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी ज्योति फ्लक्स। ज्योति फ्लक्स का आपका ये आंसर है। Option number B is right answer. Lumen किसका मात्रक है, ध्यान रखें ज्योति फ्लक्स का। तो आपका दूसरा क्वेश्चन है क्यूरी किसकी इकाई का नाम है। क्यूरी जो है वो ऑप्शन है रेडियो धर्म, रेडियो एक्टिव धर्मिता, तापमान, ऊष्मा और ऊर्जा। तो आपका ऑप्शन है, आपका आंसर है रेडियो एक्टिव धर्मिता। रेडियो एक्टिव धर्मिता की इकाई का नाम है क्यूरी, उसको क्यूरी में मापा जाता है। तो दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन है विद्युत मात्रा की इकाई है। विद्युत मात्रा की इकाई है एम्पियर। आपका जो आंसर है वो option number A is the right answer of ampere. आपका जो अगला क्वेश्चन है उसके बारे में देखते हैं।
एक खगोलीय इकाई संबंधित है सूर्य एवं प्रकाश की दूरी से, चंद्रमा एवं पृथ्वी की दूरी से, सूर्य एवं चंद्रमा की दूरी से, या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो आपका जो आंसर है वो है आपका आंसर ऑप्शन नंबर ए, सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी को हम एक खगोलीय इकाई कहते हैं। निम्नलिखित में से वेक्टर किसका मात्रा है, किसकी किसका मात्रा है उसके बारे में जानते हैं। तो आपका ऑप्शन है बल, चाल, ऊर्जा और तापमान। तो इसका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए बल। वेक्टर जो है वो बल का मात्रक है। Okay, next question, question number six. Question number six कहता है प्रकाश वर्ष मात्रक है। प्रकाश वर्ष मात्रक है ऑप्शन ए प्रकाश वर्ष प्रकाश की तीव्रता का, समय का, दूरी का या प्रकाश वेग का। तो आपका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी दूरी का। दूरी का आंसर है दूरी प्रकाश वर्ष, प्रकाश वर्ष मात्रक, दूरी का प्रकाश वर्ष मात्रक है। इस चीज़ का ध्यान रखें कि दूरी का जो मात्रक है वो प्रकाश वर्ष है और पार्सेक भी दूरी का ही मात्रक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डेसिबल किसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? खून में हीमोग्लोबिन के लिए, पेशाब में शक्कर के लिए, वातावरण में या फिर ध्वनि में, ध्वनि में नापने के लिए। तो आपका ऑप्शन है डेसिबल का जो उपयोग किया जाता है वो ध्वनि के लिए, कि ध्वनि को मापने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है पार्सेक किसकी इकाई है? जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि पार्सेक है दूरी की इकाई है। दूरी की इकाई पार्सेक भी है और प्रकाश वर्ष भी दूरी की ही इकाई है। तो option number A is the right answer, दूरी। अगला क्वेश्चन है आपका एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है? लेंस की शक्ति की जो इकाई है आपका ऑप्शन है वाट, डायोप्टर, ऑप्टर, मीटर। तो आपका ऑप्शन नंबर बी डायोप्टर। तो ये लेंस की शक्ति की इकाई डायोप्टर है। अगला क्वेश्चन है आपका अंतर मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति को कब लागू किया गया? तो आपका ऑप्शन है उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ तिरासी या उन्नीस सौ इक्यानवे। इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ सत्तानवे में एक अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे को भारत में यह लागू किया गया था। तो अगला क्वेश्चन है आपका दाब का मात्रक है। दाब का मात्रक क्या है? पास्कल, डाइन, अर्ग या जूल। तो आपका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए पास्कल दाब का मात्रक है। दोस्तों ये थे कुछ क्वेश्चंस। अगर आपको मेरे कुछ मेरे क्वेश्चंस पसंद आए, अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। मेरे चैनल को अगर अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें नया नोटिफिकेशन पाने के लिए। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।